दोस्तों, मैं आशा करता हूँ आप सब लोग ठीक होंगे, सेफ होंगे। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में विलियम कॉन्ग्रीव की एक प्ले Love For Love के ऊपर बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले दोस्तों प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, उसका बेल आइकन प्रेस करके और क्वेश्चन क्लिक कीजिए। Thank you so much दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेट्स बिगिन। दोस्तों, इस प्ले का जो मेन कैरेक्टर है इसका नाम है वैलेंटाइन, ठीक है। वैलेंटाइन इस प्ले का मेन कैरेक्टर है, जो एक रिच पर्सन है। उसके फादर के पास बहुत ही पैसा है, वो एक रिच पर्सन है, लेकिन उसका जो हैबिट है वो बहुत ही ख़राब है। उसने अपने फादर के जितने भी पैसा था उसने ख़राब चीज़ों में नष्ट कर दिया, तो इसलिए अभी उसका जो फाइनेंशियल कंडीशन है वो बहुत ही ख़राब है और उसके पास अभी पैसा नहीं है, ठीक है। वो एक प्लेराइट बनना चाहता है, लेकिन उसके सर पर बहुत ही कर्जा है, क्योंकि उसने सारे पैसा तो गंवा दिया, ऊपर से उसने बहुत सारा कर्जा लेकर रखा था, तो इसलिए उसका कंडीशन बहुत ही ख़राब है। उसके फादर ने उसको ये कहा कि वो उन, उसका सब कर्जा माफ़ कर देंगे, लेकिन एक कंडीशन के ऊपर। उनका कंडीशन ये था कि अगर वैलेंटाइन अपने सभी प्रॉपर्टी को अपने छोटे भाई बेन के नाम कर दे, तब वो उसका सब कर्जा माफ़ कर देंगे। अब दोस्तों यहाँ पे उसके फादर ने ये कंडीशन क्यों रखा? क्योंकि फादर के पास तो दोनों बेटे सेम है, तो ये कंडीशन क्यों रखा गया? यहाँ पर दोस्तों ये कंडीशन ये इसलिए रखा गया क्योंकि फादर जानते थे कि वैलेंटाइन का क्या नेचर है। अगर वैलेंटाइन के पास कोई भी प्रॉपर्टी गया तो वो दो दिन में उसका ख़त्म कर देगा, ठीक है। तो वो चाहते थे कि उसका जो, उनका जो प्रॉपर्टी है वो लीगली तो उसके, उनके दोनों बेटों का होगा, लेकिन वो चाहते थे अगर उनका छोटा बेटा बेन के पास सारा प्रॉपर्टी रहेगा तो वो सेफ रहेगा, ठीक है। तो उन्होंने कंडीशन रखा कि अगर वो ये कंडीशन मानेगा तो वो आ, अपना सारा जो उसका जो कर्जा है वो माफ़ कर देंगे। तो पहले तो वो राज़ी नहीं हुआ, तो धीरे धीरे क्या हुआ कि उसका कर्जा बढ़ता गया और उसने ठीक किया कि वो अपने फादर का जो कंडीशन है वो मानेगा और अपना जो सारा प्रॉपर्टी है वो उसका छोटा भाई बेन के नाम पे कर देगा। वैलेंटाइन दोस्तों एक लड़की को बहुत ही पसंद करता था जिसका नाम था एंजेलिका, ठीक है। उसका बिलव था एंजेलिका। वैलेंटाइन के दोस्तों जो फादर थे उनका दूसरा प्लान था, वो चाहते थे कि उनका छोटा बेटा बेन उसके शादी एंजेलिका के कज़न सिस्टर से वो करना चाहते थे, लेकिन उनको वैलेंटाइन और एंजेलिका के बीच में जो लव था उसके विषय में उनको पता नहीं था। तो उस, उसके बाद क्या होता है कि जो बेन और एंजेली एंजेलिका का जो कज़न सिस्टर का जो एंगेजमेंट है वो टूट जाता है कुछ कारणों के वजह से, कुछ ईगो प्रॉब्लम होता है बेन और एंजेलिका के सिस्टर के बीच, तो ये नष्ट हो जाता है। उसके बाद तो जो बेन होता है वो एंजेलिका की और एक सिस्टर जिसका नाम था फ्रील, उसके साथ वो अफेयर करता है और ठीक करता है कि वो मैरिज करेगा। यहाँ पर दोस्तों जो फ्रेल है वो जो बहन है उसको फंसाता है, फंसाती है, क्योंकि फ्रेल को बेन की प्रॉपर्टी के प्रति नज़र था, लेकिन फ्रेल ने फे, फ्रेल ने बेन को फंसा लिया था अपने प्यार में। हालांकि वो उसको मन से प्यार नहीं कर, करती थी, उसके प्रॉपर्टी के प्रति उसका मन था, ठीक है। तो उसके बाद क्या होता है कि जो फ्रेल है बाद में जाकर वो बेन से अपना रिश्ता तोड़ देता देती है, क्योंकि वैलेंटाइन ने अभी तक बेन के नाम पे कोई भी प्रॉपर्टी सेंड नहीं किया। तो उसको पता चल जाता है कि शायद वैलेंटाइन एंड मौके पर भी बेन को प्रॉपर्टी नहीं देगा। तो उसको लगा कि ये प्रॉपर्टी तो मुझे तो पैसा नहीं मिलेगा। तो एंड टाइम पे जो फ्रेल है वो बेन के साथ अपना रिश्ता तोड़ देती है। और उसके बाद क्या होता है कि जो वैलेंटाइन है वो एंजेलिका को पहले से ही पसंद करता था और वो चाहता था कि एंजेलिका को वो प्रपोज़ करेगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पे वैलेंटाइन कुछ कारणों की वजह से पागल होने का एक्टिंग करता है। तो एंजेलिका का भी मन था वैलेंटाइन को प्यार करना, लेकिन वैलेंटाइन तो पागल कर, पागल होने का नाटक कर रहा था। तो एंजेलिका एक प्लान बनाती है, वो ये बोलती है कि आ, मार्केट में एक बात फैला देती है कि जो वैलेंटाइन के फादर के साथ उसका चक्कर चल रहा है। तो ये जब वैलेंटाइन जानता है कि उसके फादर के साथ उसके खुद की लवर एंजेलिका का अफेयर चल रहा है, तो वो अपना पागलपन का जो प्रिटेंड जो भान कर रहा था वो उसको छोड़कर एंजेलिका के पास आकर सब कुछ, सबके साथ आकर सब कुछ बता देता है और बाद में जाकर सब कुछ ठीक होता है और एंजेलिका वैलेंटाइन दोनों शादी करते हैं और खुशी से खुशी से रहते हैं। अब दोस्तों इस प्ले का एंड होता है। तो मैं आशा करता हूँ इस प्ले का जो एनालिसिस है वो आपको समझ में आया होगा। तो आज के लिए इतना ही। तो गुड बाय, चलिए स्वस्थ रहिए।